Windows 10 how to add start up sound. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Windows 10 पे Startup Sound कैसे ऐड कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको Windows 10 पर Startup Sound ऐड करना है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर से कर देना। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा। चलिए बिना देर के हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें सर्च में जाना है। सर्च में जाके हमें यहाँ पे टाइप करना है R E G I S registry editor. ठीक है, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद लेफ़्ट क्लिक करना है। ठीक है, लेफ़्ट क्लिक करना है। उसके बाद येस पे भी आपको लेफ़्ट क्लिक ही करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ये इंटरफेस मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं इन सबको एक बार क्लिक क्लोज कर देता हूँ। ठीक है, तो ये रहेगा आपका इंटरफेस। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है एच की करंट यूज़र में, एच की करंट यूज़र। एरो में क्लिक कीजिए या फिर डबल क्लिक कीजिए, ये इंटरफेस आ जाएगा एक्सपांड। उसके बाद यहाँ पे भी सेम करना है एरो में या तो फिर आप इसमें डबल क्लिक करना है। ठीक है, ऐप इवेंट्स में। उसके बाद ओके ओके, तो यहाँ पे आपको ये दोबारा से मिल जाएगा। नेक्स्ट पे यहाँ पे हमें क्या करना है, इवेंट लैप्स। ठीक है, उसमें आपको क्लिक करना है एरो में, तो आपको नीचे की तरफ आ जाना है। तो नीचे पे हमें मिलेगा विंडोज़ लॉग ऑफ का ऑप्शन। ठीक है, लॉग ऑफ और लॉग ऑन यहाँ पे दोनों ही है, तो हमें जाना है दोनों पे, दोनों के ऑप्शन पे। ठीक है, लेफ्ट क्लिक करके विंडोज़ लॉग ऑन को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे आपको जो दिखाई दे रहा है एक्सक्लूड फ्रॉम सीपीएल। ठीक है, तो डबल क्लिक आपको करना है यहाँ पे और इसको ज़ीरो पे सेट करना है। ठीक है, और ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसका भी सेम, ठीक है, लॉग ऑफ का भी यहाँ पे आपको ये भी ज़ीरो पे सेट कर देना है और ओके कर देना है। इतना करने के बाद कट कर देना है स्क्रीन को। दोबारा से सर्च में जाना है, यहाँ पे टाइप करना है कंट्रोल पैनल। ठीक है, कंट्रोल पैनल। तो कंट्रोल पैनल पर जाने के बाद दोस्तों आप स्क्रीन को यहाँ पे बड़ा कर लीजिए। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा इस तरीके का इंटरफेस। तो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा व्यू बाय स्मॉल आइकन्स। ठीक है, तो यहाँ पे आप लार्ज आइकन सेट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें साउंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है। लेफ़्ट क्लिक करके आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप लेफ़्ट क्लिक करोगे आपको यहाँ पर साउंड ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिलेगा विंडोज़ लॉग ऑफ और विंडोज़ लॉग ऑन, ठीक है। तो दोनों का जो ऑप्शन है उसमें आपको साउंड सेट करवाना होगा, ठीक है, विंडोज़ लॉग ऑन और विंडोज़ लॉग ऑफ में। तो दोनों का साउंड यहाँ पे आप सेलेक्ट कीजिए, मेक श्योर कि आप साउंड सेलेक्ट करें, ठीक है, विदाउट साउंड साउंड नहीं बजेगा। उसके बाद आपको अप्लाई करके ओके कर देना है। उसके बाद जाके यहाँ पे आपको play Windows startup sound set करना है and then window default modified, ठीक है, इसको आप जो है, ठीक है, ऐसा ही सेट कर दीजिए और अप्लाई करके ओके कर दीजिए, ठीक है, इस तरीके से। तो ये हो गया दोस्तों सेटिंग सेट। अभी आपके विंडोज़ जब भी ऑफ होगा तो आपको साउंड मिल जाएगा, जब भी ऑन होगा तो भी आपको Startup Sound मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको साउंड चेंज करना है तो साउंड ऑप्शन पे ही जाके आप साउंड चेंज कर सकते हो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.